नमस्कार दोस्तों, मध्य प्रदेश में नए साल की शुरुआत के साथ बरसात के रूप में हो रही और मौसम में बदलाव के साथ परिवर्तन भी जारी है। कैसा रहेगा जबलपुर, कटनी, भोपाल, सीधी, बड़वानी, ग्वालियर, धार, उज्जैन, हरदा, शिवपुरी, मंदसौर, रायसेन, शाजापुर, विदिशा, श्योपुर, अशोकनगर, सतना, गुना, खंडवा, डिंडोरी, होशंगाबाद समेत मध्य प्रदेश में रहते हैं तो इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट करके जरूर बताना कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गाँव, शहर में रहते हैं। तो दोस्तों, मौसम में ठंड के उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ मध्य प्रदेश के मौसम में हलचल देखने को मिल रही है। कुछ जगहों पर उतार चढ़ाव जारी रहेगा और मौसम विभाग की माने तो कल रात से मध्य प्रदेश में जो है ना काफी ज्यादा जगहों पर ठंड के प्रकोप के साथ मौसम में हलचल और परिवर्तन काफी अधिक से अधिक देखने को मिला। अब ज्यादातर इलाकों पर दोस्तों ठंड के प्रकोप के साथ हवाओं का रुख बदलने लग गया है। ऐसे में बताया जा रहा है कि मध्य प्रदेश के लगभग सभी जिलों में मौसम में बदलाव होगा। पाकिस्तान के आसपास एक पश्चिम विक्षोभ सक्रिय है, इसके प्रभाव से वातावरण में नमी आने लगी, इस वजह से बादल छाए रहने लग गए। इस वजह से सभी शहरों में न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी होने लगी। साथ ही दोस्तों सुबह के समय ग्वालियर, चंबल और सागर संभाग में जो है काफी ज्यादा जगहों पर कोहरा बरकरार है। साथ में दोस्तों सुबह के समय और ग्वालियर में पचास मीटर से जो है दृश्यता काफी कम देखने को मिली, खजुराहो में पचास मीटर रही और प्रदेश में दोस्तों सबसे कम सात पॉइंट छह डिग्री सेल्सियस तापमान दतिया में दर्ज किया गया। इसी के साथ दोस्तों मौसम में ठंडक और कड़कड़ाती ठंड के साथ लोगों को दोस्तों जो है ना पश्चिम विक्षोभ के कारण भी मौसम में बदलाव होते हुए नजर आएगा। साथ में यहाँ पर दोस्तों भोपाल, सागर, रीवा, शहडोल, जबलपुर और नर्मदापुरम संभाग के जिलों में कहीं कहीं पर हल्की बरसात के आसार है। मौसम साफ होने लगेगा। सात से आठ घंटे के दौरान मौसम ठंडा रहेगा। लगभग सात जनवरी में एक बार फिर से प्रदेश में बरसात हो सकती है। मौसम में ठंडक भी जरूर रहेगी, बादल भी छाए रहेंगे और मध्य प्रदेश का मौसम काफी मौसम मिला जुला रहेगा। मध्य प्रदेश के कई जिलों में दो दिनों तक दोस्तों मौसम में हलचल होते हुए नजर आ सकती है। कोल्ड डे का असर रहेगा। खजुराहो, दतिया, ग्वालियर में कोल्ड डे रहा। वर्तमान में तापमान स्थिर है। अधिकतम और न्यूनतम तापमान में गिरावट है। टीकमगढ़, दमोह में दृश्यता घटकर पचास मीटर से जो है दो सौ मीटर रह गई है। साथ में दतिया और सतना में पचास मीटर से आगे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पर जो है ना हाईवे पर भी काफी ज्यादा जगहों पर लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। इसी के साथ दोस्तों कोहरा भी छाया हुआ है, बूंदाबूंदी भी हो सकती है एक जनवरी के आसपास। बादल छाए रहने के साथ दोस्तों जो पश्चिमी विक्षोभ यानी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस एक्टिवेट हुआ है, उसी वजह से ग्वालियर, चंबल संभाग में घना कोहरा तो कई जगहों पर हल्की बूंदाबूंदी होते हुए नजर आ सकती है। इसी के साथ खजुराहो, दतिया और ग्वालियर में कोल्ड डे रहा। वर्तमान में न्यूनतम तापमान स्थिर है। टीकमगढ़ में दृश्यता गिरकर पाँच सौ से दो सौ मीटर रह गई है। मौसम विभाग की माने तो चेतावनी जारी की गई घने कोहरे को लेकर ग्वालियर, चंबल संभाग के जिलों के अलावा रीवा, सतना, भोपाल, मऊगंज, सीहोर, छतरपुर, टीकमगढ़, निवाड़ी जिलों में घना कोहरा छाया रहेगा। इन सभी स्थानों पर दोस्तों जो है ना मौसम मिला जुला रहने के साथ और भी ज्यादा हलचल है। पिछले तैंतीस सालों का रिकॉर्ड टूटा है मध्य प्रदेश में और प्रदेश में एक बार भी शीतलहर नहीं चली है। कल से नए साल की शुरुआत होने जा रही है। हैरानी की बात यह कि अभी तक भोपाल में, भोपाल समेत पूरे मध्य प्रदेश में शीतल दिन नहीं रहा और शीतलहर नहीं चली। आमतौर पर दिसंबर और जनवरी के महीने में सबसे ठंडा माना जाता है, मगर इस साल पूरे प्रदेश में दिसंबर का महीना पिछले तैंतीस साल के मुकाबले काफी नॉर्मल रहा। यानी दोस्तों ठंड से काफी ज्यादा राहत मिली रही, ठंड बहुत कम पड़ी है। भोपाल, चंबल, ग्वालियर, सागर, रीवा संभाग में कहीं कहीं पर बरसात होने की संभावना है। इसी के साथ दोस्तों जो है ना तापमान में तेजी से गिरावट होते हुए नजर आ सकती है। मौसम मिला जुला भी रहेगा उतार चढ़ाव भी जारी रहेगा और मध्य प्रदेश में बादलों के आवाजाही के साथ परिवर्तन होते हुए भी नजर आएगा। आप मध्य प्रदेश में रहते हैं तो कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताना, कमेंट करके जरूर बताना आपके यहाँ पर मौसम में बदलाव हुआ कि नहीं। और आने वाले शुक्रवार शनिवार तक हल्की बूंदाबूंदी बरसात की गतिविधियां जरूर देखने को मिलेगी और नए साल की शुरुआत के साथ पूरे एमपी का मौसम बदला बदला सा नजर आएगा और बदलाव के साथ रिकॉर्ड भी किया जाएगा। वही दोस्तों एक एक जिले की बात की जाए तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कटनी में रात के समय 12-13, दिन में 25 के आसपास तापमान रहेगा, बादल छाए रहेंगे, उतार चढ़ाव जारी। और बुधवार गुरुवार तक देख सकते हैं हल्की बूंदाबूंदी होने, मौसम में ठंडक, उतार चढ़ाव जारी रहने के आसार है। जबलपुर में 13-14 रात के समय तो दिन में 27 के आसपास तापमान रहेगा, मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी है, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन और मौसम में बदलाव के साथ मौसम मिला जुला रहेगा। राजधानी भोपाल में 14, 15, 16 रात के समय दिन में 26 के आसपास तापमान रहेगा, बादलों के आवाजाही के साथ मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ मौसम मिला जुला रहेगा। सीधी में 12-13 रात के समय दिन में 24 के आसपास तापमान रहेगा, बादलों के आवाजाही के साथ मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन होगा। इसी के साथ बड़वानी में रात के समय 18-19 तो दिन के समय 30 के आसपास तापमान रहेगा, बादल छाए रहेंगे, उतार चढ़ाव जारी है। ग्वालियर में 10, 11, 12 रात के समय तो दिन के समय दोस्तों 20 के आसपास तापमान रहेगा, बादल छाए रहेंगे, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन होने के आसार है। इसी के साथ दोस्तों मौसम विभाग की माने तो धार में 18, 19, 20 रात के समय तो दिन के समय और भी ज्यादा दोस्तों मौसम में बदलाव होगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन और बदलाव होते हुए नजर आएगा। वही दोस्तों यहाँ पर काफी ज्यादा जगहों पर बताया जा रहा है कि उज्जैन में 15-16 रात के समय दिन में 28-29 के करीब तापमान रहेगा, बादल छाए रहेंगे, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ मौसम में बदलाव होते हुए नजर आएगा। वही दोस्तों यहाँ पर काफी ज्यादा जगहों पर हरदा में 16-17 रात के समय तो दिन के समय जो है ना मौसम में बदलाव उतार चढ़ाव जारी है और 16-17 रात के समय दिन में 28 के आसपास तापमान रहेगा। शिवपुरी में रात के समय मौसम में बदलाव उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन और मौसम में बदलाव होगा। मंदसौर में 13-14 रात के समय तो दिन के समय काफी ज्यादा जगहों पर मौसम में बदलाव उतार चढ़ाव जारी है। यहाँ पर रायसेन की बात करें तो रायसेन में 14-15 रात के समय तो दिन में 26-27, मंगलवार बुधवार से हल्की बूंदाबूंदी बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम में ठंडक है। इसी के साथ शाजापुर में 15-16 रात के समय तो दिन के समय 27 के आसपास तापमान रहेगा, बादल छाए रहेंगे, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन और मौसम मिला जुला रहने के आसार भी जताए जा रहे हैं। यहाँ पर काफी ज्यादा जगहों पर दोस्तों मौसम विभाग की माने तो यहाँ पर अनेक इलाकों पर जो है ना मौसम में बदलाव के साथ उतार चढ़ाव जारी रहेगा और बुधवार मंगलवार तक बूंदाबूंदी हो सकती है। यहाँ पर श्योपुर में 13-14 रात के समय दिन में 23-24 बादल छाए रहेंगे, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन रहेगा। वही दोस्तों यहाँ पर काफी ज्यादा जगहों पर अशोकनगर में 13-14 रात के समय दिन में 24-25 बादल छाए रहेंगे, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन है। काफी ज्यादा जगहों पर मौसम में बदलाव और बुधवार गुरुवार से मौसम बदलेगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। सतना में 12-13 रात के समय दिन में 24-25 बादल छाए रहेंगे, उतार चढ़ाव जारी, मंगलवार बुधवार से बूंदाबूंदी होगी। गुना में 14, 15, 16 रात के समय दिन में 25-26 मौसम में ठंडक उतार चढ़ाव जारी है। खंडवा में 17, 18, 19 रात के समय दिन में 30 के आसपास तापमान रहेगा, बादल छाए रहेंगे। डिंडोरी में 11, 12, 13 रात के समय दिन में 24-25 बादल छाए रहेंगे, उतार चढ़ाव जारी है। वही दोस्तों होशंगाबाद में 14, 15, 16 रात के समय दिन में 27, 28 बादल छाए रहेंगे, उतार चढ़ाव जारी रहने के आसार है। सिंगरौली में 13, 14 रात के समय दिन में 23, 24 के करीब तापमान रहेगा। गुरुवार शुक्रवार से हल्की बूंदाबूंदी, मौसम में ठंडक उतार चढ़ाव जारी रहेगा।
उमरिया की बात की तो बारह तेरह रात के समय दिन में चौबीस के आसपास तापमान रहेगा, बादल छाएंगे। रतलाम में पंद्रह सोलह रात के समय दिन में सत्ताईस के आसपास तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। राजगढ़ में पंद्रह सोलह रात के समय तो दिन के समय जो है ना यहाँ पर सत्ताईस अट्ठाईस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन होगा। यहाँ पर देवास में सोलह सत्रह रात के समय तो दिन के समय सत्ताईस के आसपास तापमान रहेगा। छतरपुर में सोमवार मंगलवार हल्की बूंदाबूंदी है। अलीराजपुर में मौसम साफ सोना है। बुरहानपुर में बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी। भिंड में बादलों के वजह के साथ मौसम ठंडा है। सागर में चौदह पंद्रह रात के समय दिन में छब्बीस सत्ताईस, बुधवार गुरुवार तक हल्की बूंदाबूंदी हो सकती है। नीमच में तेरह चौदह रात के समय तो दिन के समय मौसम में ठंडक, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन होगा। इसी के साथ दोस्तों और भी ज्यादा हलचल होने के साथ परिवर्तन और मौसम में ठंडक देखने को मिल सकता है। पन्ना में रात के समय बारह तेरह तो दिन के समय जो है ना तेईस चौबीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी, तेज हवाओं के साथ मौसम में ठंडक, उतार चढ़ाव जारी रहने के आसार है। इसी के साथ पूरे के पूरे दोस्तों रीवा में बारह तेरह रात के समय दिन में तेईस चौबीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी, तेज हवाओं के साथ मौसम में ठंडक है। यहाँ पर सिवनी की बात करें तो पंद्रह सोलह रात के समय तो दिन के समय सत्ताईस के आसपास तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन होगा। इसी के साथ दोस्तों पूरे के पूरे मौसम विभाग की माने तो यहाँ पर काफी ज्यादा जगहों पर शेड्यूल का मौसम बदलेगा, बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन है। दमोह में बादलों के आवाजाही के साथ मंगलवार बुधवार से बूंदाबूंदी और बरसात होगी। टीकमगढ़ में एक दिन छोड़ एक दिन बूंदाबूंदी और बादलों के आवाजाही के साथ मौसम में ठंडक है। झाबुआ में मौसम साफ सोना, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। इंदौर में सत्रह अठारह रात के समय दिन में छब्बीस सत्ताईस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है। वही दोस्तों यहाँ पर काफी ज्यादा जगहों पर उतार चढ़ाव जारी है, तेज हवाओं के साथ मौसम में बदलाव, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। इसी के साथ नरसिंहपुर में चौदह पंद्रह रात के समय दिन में सत्ताईस अट्ठाईस मौसम में जल्दी तो उतार चढ़ाव जारी रहेगा, जल्द ही जल्द देखने को मिलेगा। बालाघाट में चौदह पंद्रह सोलह रात के समय तो दिन के समय अट्ठाईस के आसपास तापमान रहेगा, मौसम ठंडा सोना रहेगा। मंडला में रात के समय बारह तेरह, दिन में सत्ताईस अट्ठाईस, बुधवार गुरुवार से हल्की बूंदाबूंदी होगी। छिंदवाड़ा में बादलों के वजह के साथ मौसम में ठंडक है। बैतूल, अनूपपुर और आगर और निवाड़ी समेत दोस्तों बुधवार गुरुवार तक हल्की बूंदाबूंदी, उतार चढ़ाव जारी और मध्य प्रदेश में तेज हवाओं के साथ मौसम में बदलाव देखने को मिल सकता है। तो यह था मध्य प्रदेश का मौसम। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।